हेरा क्लिटस एक प्राचीन ग्रीस तार्षनिक थे, आए जानते उनके कुछ प्रेरक विचार कोई भी आदमी एक ही नदी में दो बार कदम नहीं रखता क्योंकि यह वही नदी नहीं है और वह वही आदमी नहीं है समय बच्चो द्वारा खूबसूरती से खेला जाने वाला खेल है आपका चरित्र कहशा हो यह आपकी अपनी पसंद है दिन वदिन आप जो चुनते हैं, जो सोचते हैं और जो करते हैं वही आप बन जाते हैं जो कोई अप्रत्यासित की तलास नहीं कर सकता, वो अग्यात मार्क के लिए कुछ भी नहीं देखता है, वो अगतिरोध है, यह बदलने में हैं कि हम उद्देश सिपाते हैं, ग्यान की प्रचूरता मनुस्य को बुद्धिमान होना नहीं सिखाती, जो लोग ग्यान से प्यार क करते हैं, उन्हें कई चीजों की जाच करनी चाहिए, अच्छा चरित्र एक सप्ता या एक महने में नहीं बनता है, या दिन बद दिन थोरा-थोरा करके बनाया जाता है, अच्छे चरित्र के विकास के लिए लंबे और धहरिवान प्रयास की आवशकता है, पुरुस भूल कि रास्ता कहां जाता है, और जो वे हर दिन मिलते हैं, वह उन्हें अजीब लगता है, हमें शोये हुए पुरुसों की तरह काम नहीं करना चाहिए, और बोलना चाहिए, हलाकि या वचन सभी के लिए शामान्य है, बहुत से लोग ऐसे जीते हैं, मानो उन्हें अपनी नीज है, यह जानना कि कैसे सही निरने लिया जाए, यह उस विचार को जानना है, जिसके द्वारा सभी चीजे सभी चीजों के माध्यम से संचालित होती है, संभाव रखना सबसे बरापुर्णी है, सत्य बोलना और उसके स्वभाव के नुसार कारी करना ही बुद्धी है, अगे निकल जाएगा, हमारी इर्षिया हमेशा उन लोगों की खुसी से अधीक समय तक चलती है, जिन से हम इर्षिया करते हैं, स्रेस्ट लोग एक लक्ष के लिए सभी को त्याग देती हैं, नस्वर की स्वासत प्रसिधी, लेकिन ज्यादातर लोग खुद को मवेश्यों क की तरह भरते हैं, क्योंकि यह इतना अविश्वस्निय है, सत्य अक्षर ज्याद होने से बच जाता है, सम्रिद्धी का सामना करने वाला कोई भी व्यक्ति खत्रे का सामना नहीं करता है, सभी पूर्सों में श्वैंक को जानने और शेयम से काड़ी करने की छंता होती है, स्तित्व में आती है, ज्यान के लिए आवे तक वही करें जो मैंने किया है, भीतर पूस्ताच करें, मुर्क हर सब्द से उत्साहित होता है, सत्य बोलने और काड़ी करने में ही बुद्धी नहीं थैं, जैदा सीखने से समझ नहीं आती, सोये हुए पूर्सों की तरह काड़ी करना और बोलना उचित नहीं है, जब हम खेल में बच्चों की गंभीरता को प्राप्त करते हैं, तो हम सबसे अधिक श्वेंग होते हैं, जो जागते हैं, वे सब एक ही संसार में रहते हैं, जो सोये हुए हैं, वे अपने ही दुनिया म जीते हैं, परिवर्तन के अलावा कुछ भी अस्थाई नहीं है, थैंक यू फोर यूर वैलिवल टाइम